Hi guys, welcome और welcome back to my channel. It's me Saloni और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये yellow kind of makeup tutorial जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुली टर्न आउट हुआ है। सो, इस लुक को मैंने क्रिएट किया है MN liquid foundation से। मुझे एक रिक्वेस्ट आया था कि इस फाउंडेशन से मैं पूरा एक लुक क्रिएट करके दिखाऊं, दैट्स वाई मैंने इस लुक को क्रिएट किया और बहुत ज़्यादा टाइम से मैं भी सोच रही थी कि इस फाउंडेशन से एक लुक क्रिएट करूं। That's why I created this look. So इस लुक को आप येलो ड्रेस के साथ या पिंक ड्रेस के साथ इजीली कैरी कर सकते हो। ऑल्सो आप WEDDING GUEST के लिए या घर पे कुछ भी स्पेशल हो देन इस लुक को इजीली आप कर सकते हो। एंड ये आप देख सकते हो आई मेकअप कितना ज़्यादा ब्यूटीफुली हुआ है और सारे मेकअप स्टेप्स को मैंने बहुत ही ईजी वे में बताया है। सो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। सो, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को हिट करना है। So without further ado let's get into this video. So firstly मैं अपनी स्किन को हाइड्रेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ लैक्मे PEACH MILK CREAM। इसमें है एस पी एफ ट्वेंटी फोर जो कि हमारे स्किन को बहुत ही अच्छे तरीके से धूप से प्रोटेक्ट करेगा, एज़ वेल एज़ हमारे स्किन को बहुत ही अच्छा हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगा जो कि बहुत अच्छा है एंड समर के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट है। अभी मैं इसे यूज़ कर रही हूँ एंड मेरे लिए बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है। ऑयली स्किन वालों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ GOOD VIBS CUCUMBER GEL और इसको मैं एज अ प्राइमर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि आप एलोवेरा जेल या कोई भी जेल को एज अ प्राइमर भी यूज़ कर सकते हो। वो बहुत ही अच्छे तरीके से आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है। अगर आपकी स्किन पे कोई इशू नहीं है then you can use any gel like aloe vera gel, GOOD VIBS CUCUMBER GEL instead of primer. So ये सेम वर्क करता है। सो, दो मिनट के लिए मैं इसे सेट होने के लिए छोड़ दूंगी, तब तक मैं अपना आई मेकअप कर लूँगी। सो, यहाँ पे मैं अपने ब्राउ को फिल करने के लिए यूज़ कर रही हूँ एडीएस का आईब्रो पाउडर और इसी से आपको पता है कि मैं अपने आईब्रो को फिल करती हूँ। अपने मेरे हर वीडियो में देख देखा होगा, अगर आप मेरे वीडियोस देखते हो तो मैं इसी से अपने आईब्रोज़ को फिल करती हूँ। सो नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ मैबलिन फिट मी कंसीलर और इसे मैं अपने आईलिड्स पे अप्लाई करूँगी एंड ऑल्सो अंडर आई एरिया में मैं अप्लाई करूँगी एज अ आई प्राइमर या आई बेस आप बोल लो। सो, इसको मैं अच्छे से अप्लाई करके एंड एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर दे रही हूँ। देन मैं नेक्स्ट NY BAE के कॉम्पैक्ट से इसको मैंने सेट कर दिया है। आई शेडो के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मार्स का आई शेडो पैलेट। इसमें से मैंने ऑरेंज शेड को पिक किया है और उसको मैं अपने क्रीज में प्लेस करके ब्लेंड कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। सेम आपको वैसे ही प्लेस करना है, ब्लेंड करना है। नेक्स्ट मैंने same Maybelline Fit Me concealer लिया है और उसे मैंने कट क्रीज किया है।
सो, यहाँ पे जो मेरा कट क्रीज है वो है एग्जैक्ट हाफ सन की तरह। सो, आपको भी वैसे ही कट क्रीज करना है। जैसे आप अपने आँखों को बंद करोगे सो उस पर एक हाफ सन ड्रॉ कर लेना है। इजीली आप वैसे कट क्रीज कर सकते हो और एक फ्लैट आई शेडो ब्रश की हेल्प से ही करना है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये सेम मार्स के पैलेट से येलो शेड और ये बहुत ही सुंदर शेड है और इसको मैं धीरे धीरे प्लेस कर रही हूँ आईलिड्स के ऊपर एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से। ब्लेंड नहीं कर रही हूँ, प्लेस कर रही हूँ। और ये कलर आप देख सकते हो कितना लाइट है, बट मैंने तीन चार बार इसे प्लेस किया, देन ये बिल्डअप हो गया। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ दी फैशन फैक्ट्री का लिक्विड ग्लिटर आईलाइनर और इसको मैं अपने क्रीज में अप्लाई करूँगी एज अ आईलाइनर। इससे हमारा आई मेकअप और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखता है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी inside two in one eyeliner and mascara. इसमें आईलाइनर एंड मस्करा दोनों है। सो, सबसे पहले मैं आईलाइनर ड्रॉ करूँगी। यहाँ पे मैं एक विंग आईलाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं एक विंग ड्रॉ करूँगी, उसके बाद अपने अपर लेसेस के पास पास छोटे छोटे लाइन में ड्रॉ करूँगी। और अगर आप एक बिगिनर हो देन आप भी इस तरह से आईलाइनर अप्लाई कर सकते हो। एंड बहुत ही स्लोली स्लोली करना है, केयरफुली होके करना है। और ये जो आईलाइनर है ये बहुत जल्दी ड्राई होने लगता है, सो आपको फास्टली अप्लाई करना है। नेक्स्ट मैं थोड़ा सा इनर कॉर्नर से भी विंग ड्रॉ करूँगी क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है एंड हमारे आई मेकअप को एक लेवल और ऊपर लेके जाता है। दैट्स वाई मैं इनर विंग भी आजकल बहुत ज़्यादा ड्रॉ कर रही हूँ। सो नेक्स्ट मैं सेम मस्करा से, जो इसमें मस्करा दिया गया है उसी से मैं अपने लेसेस को कोट कर लूँगी वॉल्यूम ऐड होने के लिए। नेक्स्ट मैं सेम येलो शेड ले रही हूँ और उसे मैं अपने लोअर लेस लाइन में थोड़ा सा स्मोक आउट कर दूँगी ताकि थोड़ा हमारा आई मेकअप डिफाइन लगे। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ MN FOUNDATION और जो मेरा शेड है वो है सी और इसे मैं फिंगर से अपने फेस पे अप्लाई कर ले रही हूँ। ये मेरे स्किन टोन से बहुत ज़्यादा लाइटर है। इसमें ए बी सी ऐसे करके सेट दिया रहता है, बट सारे शेड सिमिलर होते हैं, ऐसे ही वाइट होते हैं। आप कोई भी शेड ले लो, सारे सिमिलर होते हैं। और ये जो फाउंडेशन है इसका मैंने बहुत ज़्यादा तारीफ़ सुना था, इसलिए मैंने इसको परचेज़ किया। ये आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा, सो ऑनलाइन मिलेगा। और ये ऐसे ही लगता है, जब इसे अप्लाई करोगे तो बहुत वाइट वाइट इफेक्ट देता है, बट कुछ टाइम बाद ये ऑक्सीडाइज हो जाता है। सो, पहले मैंने इसे ब्रश से अप्लाई किया, देन स्पॉन्ज की हेल्प से थोड़ा सा ब्लेंड कर दे रही हूँ ताकि जो इसका आ, आ, इतना वाइटिश ये लग रहा है वो थोड़ा सा कम हो जाए। नेक्स्ट मैंने फिटमी का कंसीलर लिया है और इसे मैं अपने अंडर आई एरिया में अप्लाई कर रही हूँ, नोज़ पे, फॉरहेड पे, चिन पे, क्यूपिड पो पे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा अप्लाई कर रही हूँ और इसे मैं सेम ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर दे रही हूँ। सो, इसमें आपको कोई भी आप शेड लो, ये आपके स्किन टोन का एग्जैक्ट नहीं मिलेगा। अगर आप फेयर स्किन टोन हो, बिल्कुल फेयर हो, देन ये आपके स्किन टोन को जा सकता है, अदरवाइज़ ये नहीं जाएगा। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे कॉम्पैक्ट और इससे मैं अच्छे से अपने जो भी मैंने फाउंडेशन एंड कंसीलर अप्लाई किया है उसको मैं सेट कर लूँगी। ये कॉम्पैक्ट बहुत ही अच्छा है, एग्जैक्ट मेरे स्किन टोन का था और प्राइस में भी बहुत अच्छा है, अफोर्डेबल है। सो, मैंने अपने नोज़ को कंटूर किया है एंड नेक्स्ट मैंने अपने फेस को पूरा कंटूर कर लिया है एंड थोड़ा सा जॉ लाइन को भी किया है ताकि हमारे फेस में एक फ़ीचर ऐड हो जाए, हमारा फीचर इन्हेंस हो जाए, फेस का एक एग्जैक्ट और शार्प लुक आए। सो, अच्छे से मैं कंटूर कर ले रही हूँ। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी ब्लशर एंड ब्लशर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मिस क्लेयर का ब्लशर पैलेट और इसमें आपको फोर शेड मिल जाएगा। सो इसमें से मैंने सेकंड वन शेड पिक किया है और इसे मैं अपने एप्पल ऑफ द चिक्स पे अप्लाई करूँगी। ब्लश आपको स्माइल करते हुए अप्लाई करना है, परफेक्ट ब्लश लगेगा, अदरवाइज़ परफेक्ट ब्लश नहीं लगता है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी लोटस का हाइलाइटर और इसको मैं अपने फेस के हाई पॉइंट्स पे अप्लाई करूँगी। सो uh, मेरे को हाइलाइटर लगाना पसंद है एंड uh, ये जो हाइलाइटर है ये बिल्कुल आपको नेचुरल सा ग्लो देता है, ये नहीं कि बहुत चंकी टाइप का है, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत फाइन पार्टिकल्स हैं जो इसके अंदर हैं और बिल्कुल नेचुरल सा ग्लो देता है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ किस ब्यूटी का सुपर मैट लिपस्टिक और इसका जो शेड है वो है पिंक। अगर आपको प्रोडक्ट्स के डिटेल चाहिए तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना, मे बी वहाँ से आपको मिल जाए। सो, इसे मैं बहुत ही अच्छे तरीके से अप्लाई कर ले रही हूँ। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का मेकअप फिक्सर। इससे हमारा मेकअप ज़्यादा टाइम तक स्टे करे स्टे रहेगा एंड लॉक रहेगा। एंड नेक्स्ट मैंने एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से सेट कर लिया है और ये रहा मेरा final finish look. So comment करके आप ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा एंड ये वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा। So that's it guys for today's video. Till then bye bye, take care, see you next video.